हेलो एवरीवन, हाय, कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों। मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों आज है New Moon अमावस्या एंड अमावस्या के दिन is very special for दान दक्षिणा पितरों के लिए। आज अमावस्या जो है सुबह सात बज के अड़तीस मिनट से लेके कल छः बज के इक्कीस मिनट तक रहेगी। ये वाली जो अमावस्या है काफ़ी स्पेशल है। अगर कल के दिन मंगलवार है ना, कल जब भी मंगलवार के टाइम पे अमावस्या आती है उसको भौमवती अमावस्या कहते हैं। बहुत स्पेशल मानी जाती है ये। क्यों? क्योंकि इस दिन पितरों के नाम पे दान दक्षिणा करने से डेफिनेटली पितृ ऋण से तो मुक्ति मिलती ही है, प्लस अगर ज़मीन से रिलेटेड, भूमि से रिलेटेड कोई इश्यूज चल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम चल रही है आपकी लाइफ में, तो वो भी सॉल्व होती है। तो आप आज के दिन भी कर सकते हैं दान दक्षिणा पितरों के नाम पे, और कल करने से डेफिनेटली पितृ ऋण से तो मुक्ति मिलेगी ही, प्लस भूमि से रिलेटेड जो इश्यूज हैं वो भी सॉल्व होंगे। सो, ज़रूर करें दान दक्षिणा, जहाँ पे भी आपको ठीक लगे, जैसा भी आपको ठीक लगे। जो भी व्यक्ति अमावस्या पे दान दक्षिणा करता है पितृ प्रसन्न होते हैं और पितृ ऋण से मुक्ति भी मिलती है। जितने भी लोग अवेकनिंग के प्रोसेस में हैं उनके लिए भी अमावस्या और पूर्णमासी का दिन बहुत इम्पोर्टेंट रहता है। एक तरीके से रिजल्ट्स आते हैं, चीज़ें छुपी हुई बाहर आती हैं, नेगेटिविटी जो अंदर बैठी हुई है वो सरफेस पर आ जाती है और उसकी वजह से कई लोगों को बहुत ज़्यादा घबराहट, एंजाइटीज़, एंगर, अटैचमेंट, कई प्रकार की एनर्जीज उनकी सरफेस पे आती हैं जो उनके अंदर बैठी हुई हैं। बहुत अच्छा समय होता है एनर्जी clearing का ये। बहुत से लोग जो खुद के ऊपर काम कर रहे होते हैं उनको इसी समय पर बहुत ज़्यादा लाइट फील होता है, बहुत हल्का फील होता है। तो जो भी लोग अपने ऊपर काम कर रहे हैं और अमावस्या पूर्णमासी के आसपास उनको बहुत ही हल्का फील हो रहा है, बहुत ही अच्छा फील हो रहा है, वो अपना काम करते रहें, अपना इनर वर्क करते रहें, अपनी वो एक्टिविटीज़ जिस जो उनको बैलेंस में लेके आ रही हैं वो सारी एक्टिविटीज़ करते रहें और हमेशा ही करें। बट जिनकी भी नेगेटिविटी सरफेस पर आ रही है, आज का दिन बहुत अच्छा है एनर्जी clearing करने का। आपकी ऑरा के ऊपर जो भी नेगेटिविटी बैठी हुई है वो आज सरफेस पर आती है, तो आज का दिन बहुत अच्छा है उसकी सफाई करने का। प्लस पूरे महीने भी आप अपनी एक्टिविटीज़ को, पॉजिटिव एक्टिविटीज़ को या इनर वर्क को जो है एक्टिव रखें। तो आप अगर सचमुच में अच्छा काम कर रहे हैं तो आप देखोगे कि New Moon और फुल मून के आसपास आपको इफ़ेक्ट पड़ने बंद हो जाएंगे। ठीक, ये जो भी नेगेटिविटी आपसे कनेक्टेड है, जो, जो जिसको कि आप महसूस कर पाते हो फुल मून या New Moon के आसपास, जो कि सरफेस पर आती है, जो आपको बेचैनी, लस्ट और नफ़रत, एंगर फील कराती है, इस ये कहाँ से कनेक्ट हुई पता है?
जब भी आप, जब भी आप लो वाइब्रेशनल हो जाते हो ना, लो वाइब्रेशनल का मतलब पता है क्या है? जैसे कि गिल्ट के, शेम के, खुद के ऊपर डाउट करना, गलत संगति में रहना, गलत लोगों को सुनना, गलत चीज़ें पढ़ना, गलत चीज़ें देखना, गलत विचारों को दिमाग में रखना, जब भी आप इस वाइब्रेशन में आ जाते हो, इस लेवल पर आ जाते हो ना, फटाक से ये आपके साथ कनेक्ट हो जाती है और और ज़्यादा आपके अंदर उस एनर्जी को बढ़ाती है। इसके अलावा भी बहुत सी लो वाइब्रेशनल चीज़ें हैं, जब भी आप उनसे कनेक्ट हो, सोचते हो उन चीज़ों के बारे में या बात करते हो या ऐसे लोगों के साथ रहते हो, ऐसे लोगों को सुनते हो, देखते हो, तो आपके अंदर ही ऐसी टाइप की एनर्जीज जुड़ती चली जाती है, जुड़ती चली जाती है। सो अनप्लग करो इस नेगेटिविटी को, हटाओ अपने आप से और कनेक्ट करो पॉजिटिविटी से खुद को। सो बस New Moon को लेके यही था मेरा वीडियो। भौमवती अमावस्या है कल, दान दक्षिणा ज़रूर करें, आज भी दान दक्षिणा ज़रूर करें और हर, हर अमावस्या पर दान दक्षिणा करें। इसके अलावा नोटिस करते रहें क्या सरफेस पर आ रहा है, कुछ ऐसा है जो आपके ऊपर हावी हो रहा है तो इसका मतलब उसको निकालने का समय आ गया है और फ्यूचर में ऐसा कुछ ना जुड़ जाए आपके लिए, आपके साथ, तो इसके लिए पॉजिटिव, पॉजिटिव प्रैक्टिसेस में रहना है। तो बस ये था मेरा New Moon को लेके वीडियो। I hope आप लोगों को अच्छा लगा हो, समझ आया हो। Thank you so much, bye bye, take care.